नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों कि अगर हमने किसी अपने को खोया है तो जैसे मैं कहता हूँ या फिर ऐसे कुछ कहने वाले कुछ लोग होंगे या फिर ऐसी कुछ किताबें होंगी जो लाइफ आफ्टर डेथ पर बेस्ड होंगी। तो ऐसी किताबों से हमें यही ज्ञान मिलता है कि हमने अगर किसी अपने को खोया है तो वो हमसे मतलब हमेशा जुड़ा होता है, वो किसी एक दुनिया में बहुत ही खुश है या फिर उनकी हमारे साथ एक दिन ज़रूर मुलाकात होगी। तो ऐसी चीज़ों जो है वो हमें मतलब पता चलती है। लेकिन अगर वो हमारे सपने में समझो नहीं आते या फिर उनसे हमें कुछ संदेश नहीं मिल रहे कि आखिर वो कैसे है या फिर वो हमसे जुड़े हैं क्या, तो फिर हमारे मन में वही मतलब एक संदेह उत्पन्न होता है कि क्या ये सारी बातें सच है क्या। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे कि हमने किसी अपने को खोया है और अगर उनसे हमें कुछ भी संदेश नहीं मिलते, अगर वो हमारे सपने में नहीं आते या फिर और किसी तरीके से अगर हमें उनके कुछ भी संदेश नहीं मिलते, तो आखिर इसको हम किस तरीके से देखें। सबसे पहली बात यहाँ पर यह है दोस्तों कि जो भी हमारी सोच है वो एक इंसान के रूप में ही मतलब सोचते हैं हम। जैसे मैं एक इंसान हूँ तो मैं इंसान के रूप में ही सोचूंगा, मैं इंसान के रूप में ही कर्म करूँगा। लेकिन जो आत्मा है दोस्तों वो इंसान की सोच जो है उसके भी परे चली गई होती है या फिर उनको जो दुनिया है बहुत ही अलग होती है। इसलिए इंसान के रूप में इन सारी चीज़ों को इंसान के सोच के जैसे सोच कर हमें उसका जवाब नहीं मिलता दोस्तों। तो ये पूरी तरीके से सच्ची बात है। जैसे हमने किसी अपने को खोया है तो उनकी जो लेवल होगी या फिर उस उनका जो जीवन जीने का तरीका होगा वो हमारे सोच से भी परे होगा। उन वो जिस तरीके से हमें संदेश देंगे उससे हम कोसों दूर हो सकते हैं दोस्तों। सबसे पहली बात, अगर हम डिप्रेशन में या फिर दुख में जी रहे हैं, मतलब तनाव में और दुख में अगर जी रहे हैं, तो ऐसे वक्त में अगर वो हमें कुछ संदेश भी दे रहे होंगे तो वो जो संदेश है वो अच्छे से हमारे सामने नहीं आते दोस्तों। मैं आपको एक महिला की कहानी कहता हूँ, मेरे ही सब्सक्राइब हमारे सब्सक्राइबर परिवार की एक माता जी है वो। उन्होंने अपने मतलब उनकी वो और अपने पति बहुत ही अच्छे से वो ज़िंदगी जी रहे थे। उनकी बेटी थी और उसकी बेटी की भी शादी होकर वो भी अपने आ, मतलब पति के साथ बहुत ही अच्छे से रहती थी। और इनके जो पति थे वो अचानक चले गए दोस्तों। तो आज मतलब एकदम वो अकेले ही पड़ गए घर में अपने, वो अकेले ही रहते थे। तो वो बहुत ही ज़्यादा दुख में चले गए दोस्तों। और उसके बाद दो तीन महीने के बाद उनके जाने के बाद उन्होंने ध्यान करना चालू किया। पहले वो दस पंद्रह मिनट का ध्यान करते थे, लेकिन बाद में उनको समय भी थोड़ा मिलता था, इसलिए वो तीन तीन चार चार घंटे का रेगुलरली ध्यान करने लगे। और दोस्तों छः सात महीने के बाद वो ये कहते हैं कि जैसे मैंने सब कुछ पा लिया, जैसे मेरे घर में कोई भी नहीं है, लेकिन मेरे सामने एक अच्छी सकारात्मक शक्ति को मैं हमेशा महसूस करती हूँ। मेरे सामने कहीं ना कहीं मेरे पति की आत्मा मेरे मेरे साथ है, ऐसे मुझे लगता है। किसी चीज़ के लेकर मेरे सामने मन में कुछ सवाल होंगे तो अपने आप उसका मुझे जवाब मिल जाएगा, या फिर मुझे ईश्वर की शक्ति के बारे में पता चल जाएगा। उसके आजू बाजू में कुछ ऐसे लोग हैं दोस्तों जिन्होंने किसी अपने को खोया है, तो वो आज जाकर उनको भी समझाने की कोशिश करती है। मतलब आप सोचिए दोस्तों, जो महिला खुद मतलब टूट गई थी अपने करीबी इंसान के जाने के वजह से, आज वो दूसरों को समझाने की कोशिश करती है। मतलब क्या है दोस्तों, तो इस तरीके से आप थोड़े से आगे बढ़ने की कोशिश करना। हम क्या करेंगे, रोज़ रेगुलरली हमारा ध्यान नहीं हो पाता, चलो तीन चार घंटे तो बहुत बड़ी बात है, मुझे भी पर्सनली ये नहीं होगा, लेकिन कम से कम हम 10-15 मिनट का ध्यान करें, हम कुछ अच्छी किताबें पढ़ें, हम कुछ पॉजिटिव देखने की कोशिश करें, हम दिल से प्रार्थना करें। इससे क्या होगा दोस्तों, अपने आप मतलब सकारात्मक जो ऊर्जा है वो आपके अंदर अपने आप चली जाएगी और उसके बाद दोस्तों आपको किसी ना किसी रूप में ज़रूर जवाब मिलेंगे। मैं खुद इन सारी चीज़ों से गया हूँ दोस्तों, क्योंकि मतलब मैंने जैसे किसी अपने को तो नहीं खोया है, लेकिन हम अपने जीवन से कभी कभी एकदम दुखी हो जाते हैं, हमारे जीवन में कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती है तो इन सारी चीज़ों की वजह से हम परेशान हो जाते हैं। लेकिन अगर हम थोड़ा सा ध्यान करें, प्रार्थना करें, दिल से ये सारी चीज़ें करने की कोशिश करें और मतलब हमें कहीं पर ना कभी उसका अच्छा मतलब रिजल्ट ज़रूर मिलता है दोस्तों। इंसानों की क्या मतलब एक बुरी चीज़ है, वो चार पाँच दिन, जैसे मैंने बोला कि आप थोड़ा ध्यान करो तो चार पाँच दिन हम ध्यान करेंगे, उसके बाद मतलब कुछ रिजल्ट नहीं मिल रहा इसलिए हम छोड़ देंगे। आप उस महिला के बारे में सोचना, वो छः सात महीने रेगुलर करती गई करती गई। वो ये कह रही थी मुझे कि मुझे पहले हो ही नहीं रहा था, जैसे मैं ध्यान में बैठती थी तो मुझे पूरी पुरानी बातें याद आती थी और मैं एकदम फिर से दुख में चली जाती थी। लेकिन फिर भी उन्होंने ध्यान को नहीं छोड़ा। धीरे धीरे ये जो नैसर्गिक चीज़ें हैं दोस्तों, ज़्यादातर वो धीरे धीरे ही मतलब उसका इफेक्ट होता है। इसलिए जितना हो सके अच्छे से बस करने की कोशिश करना, करने की कोशिश करना। मैं अपने जीवन में इस दुख से बाहर निकलना चाहता हूँ, मुझे तनाव में नहीं जीना, मेरे जो अपने हैं वो मुझे अच्छे से मतलब रास्ता दिखाएंगे। इस तरीके से थोड़ा सा सोच कर आप जीवन में आगे बढ़ना दोस्तों, आप, आपको किसी ना किसी रूप में ज़रूर मतलब संदेश मिलेंगे। बहुत सारे लोगों को बाद में सपने भी बहुत ही अच्छे से आए हैं, उनके सपनों में उनके अपनों ने उनको संदेश दिए हैं। बहुत सारी मैं आपको बातें ऐसे कह सकता हूँ, जैसे मैं आपको एक माता जी का उदाहरण देता हूँ, उन्होंने अपने बेटी को खोया था और क्या हुआ दोस्तों, ऐसे ही उन्होंने मुझसे मतलब फ़ोन पर वो बात कर रहे थे और अपने बेटी को लेकर ऐसे ही रो रहे थे और वो ये कह रहे थे कि मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था कि मेरी आज बेटी मेरे साथ नहीं है। बाद में किसी तरीके से उन्होंने फ़ोन रख दिया दोस्तों और उसके बाद दोस्तों उन्होंने फिर से मुझे पाँच दस मिनट के बाद फ़ोन किया और वो फिर से मतलब रो रही थी और मुझे कह रही थी कि मेरी बेटे ने मुझे दिखा दिया है कि वो कहीं ना कहीं मेरे साथ है। और मैं भी एकदम अचंभित हो गया कि चार पाँच मतलब थोड़े से समय पहले ये रो रही थी और आज मतलब अभी फिर से उसके बेटे ने कैसे उसको जवाब दिया। तो उसने सारी बातें क्लियर कही दोस्तों कि जब वो मुझसे बात करके एकदम रो रही थी तब वो एकदम मतलब दुख में चली गई थी और बाद में जब वो मतलब फ़ोन रखा उसने और वो जब किचन में चली गई तब उसके मतलब बाथरूम का जो शावर था वो अचानक चालू हो गया और उसकी बेटी जिस तरीके से शॉवर मतलब लगाती थी, चालू करती थी, वैसे ही वो शॉवर का आवाज़ था। तो ये भाग भाग जब भाग भाग कर जब शॉवर के पास गई दोस्तों, तब इसकी जो बेटी थी जैसे परफ्यूम लगाती थी वैसा परफ्यूम का वहाँ पर स्मेल था दोस्तों। तो वो उसने मुझे इतना भी कहा कि वो परफ्यूम का स्मेल मुझे क्यों आया, क्योंकि हो सकता था कि शॉवर अपने आप चालू हो गया, मैं ऐसे सोच सकती थी, लेकिन परफ्यूम से मुझे पूरे तरीके से यकीन हो गया कि वो दिखाना चाह रही है कि माँ मैं तुम्हारे साथ हूँ। तो ये बात तो उसने मुझे डायरेक्टली कही थी। बाद में एक दूसरी दीदी जी की बात करता हूँ, उसने अपने पति को खोया था और वो भी एकदम दुख में चली गई दोस्तों। और बाद में वो ये कहती है कि उसका फ़ोन और उसके पति का फ़ोन दोनों भी बाद में यूज़ करती थी उसके पति के जाने के बाद कभी-कभी। तो एक दिन क्या हुआ दोस्तों, वो ये कहते हैं कि एक दिन उसको अपनी मतलब पति को लेकर बहुत ही ज़्यादा पुरानी बातें याद आने लगी और वो एकदम दुख में चली गई और बाद में एकदम रोने लगी। और बाद में दोस्तों उसने उठकर वो बाथरूम में चली जाकर उसने मतलब थोड़ी सी फ्रेश हो गई, मुँह वगैरह मुँह वगैरह उसने धोया। और उसके बाद वो जब फिर से चली आई तब उसके पति के फ़ोन में दोस्तों ऐसे उसने मतलब उसका लॉक खोला और उसमें पुराने मतलब पहले हेलो नाम का एक ऐप होता था, सोशल मीडिया टाइप वो ऐप होता था, अभी थोड़ा सा मतलब अभी नहीं है वो शायद। तो वो जो हेलो नाम का ऐप है उसने बस ऐसे ही चालू किया दोस्तों, उस पर बस टैप किया और वो चालू होने के बाद ये गाना बजने लगा दोस्तों। और वो ये कहती है कि पूरी ज़िंदगी में मेरे पति ने कभी भी कोई गाना मेरे लिए नहीं गाया, क्योंकि उसको गाने का इतना शौक नहीं था, लेकिन उस मतलब पूरे जीवन में बस एक ही उसने वो गाना गाया था और बराबर उस समय दोस्तों वही गाना उस ऐप में चालू हुआ। तो वो मुझे वही वही कह रही थी कि मेरा जो पति था वो शायद मुझे कहने की कोशिश कर रहे, तो मत चिंता करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तो ऐसे कुछ संदेश हमारे जीवन में दोस्तों ज़रूर आ सकते हैं। वो हमारे सपने में नहीं आते, किसी तरीके से उनके संदेश नहीं आते, इसका मतलब वो किसी अलग ही दुनिया में चले गए हैं, वो हमसे हमेशा के लिए बिछड़ गए, ऐसा ज़रा भी नहीं है दोस्तों। आप थोड़ा सा ध्यान करना, आप दिल से प्रार्थना करना, जीवन में थोड़े से आगे बढ़ने की कोशिश करना। मेरा जो प्यार है वो सच्चा है, तो मेरा जो अपना है इंसान है वो हमेशा मेरे साथ रहेगा, वो मुझसे हमेशा के लिए दूर नहीं जा सकता। इस तरीके से आप विश्वास रखना है दोस्तों, आपको एक दिन मतलब अचंभित करने वाले आपके साथ मतलब अनुभव हो सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको दिल से दरख्वास्त कर सकता हूँ करता हूँ कि आप थोड़ा सा प्रार्थना करना, प्राणायाम के दो तीन प्रकार करना, आप दिल से मतलब ध्यान करने की कोशिश करना, दस मिनट से आप स्टार्ट करना ध्यान, तो ऐसे मतलब चीज़ें जो है वो कुछ महीनों में आपके सामने एक सकारात्मक बदलाव ज़रूर लाएंगे दोस्तों। इस तरीके से आप ज़रूर कोशिश करना, आप ज़रा भी मत चिंता करना आपके अपनों अपनों को लेकर दोस्तों। आपके जो अपने हैं हमेशा आपके साथ है, उनका जो आशीर्वाद है, उनका जो ब्लेसिंग है वो हमेशा आपके साथ है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने किसी अपने को खोया है और अगर आप किसी जेन्युइन भरोसेमंद थेरेपिस्ट की तलाश कर रहे जो आपके अपनों के संदेश आपको दे सके, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। हम जितना हो सके आपको किसी अच्छे थेरेपिस्ट के बारे में बताने की कोशिश करेंगे जो आपको बहुत ही अच्छे से संदेश दे और आप अपने जीवन में आगे बढ़ पाए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।